नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपके लिए एक बहुत ही सुंदर सा प्यारी सी नेकलाइन लेकर के आया हूँ। देखिए यहाँ पे आजकल क्या हो रहा है कि इस तरीके की डिजाइनिंग काफ़ी चलती है। जैसे स्लीव्स में हमने यहाँ पे देखा है काम है और बॉटम जो सलवार होती है उसमें काम हो जाता है, लेकिन नेकलाइन हमारी प्लेन है। तो हमें नेकलाइन को ही बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत बनाना है। और यहाँ पे आप जो कलर देख रहे होंगे मैचिंग करते हुए हमने एक लेस ली हुई है, जिससे कि हम नेकलाइन को बहुत ही सुंदर सी लुक देंगे, स्टाइलिश लुक देंगे। दूसरा हमने यहाँ पे ये तो लेस ली हुई है, ये हमारी लाइट कलर के साथ में है जो कि बहुत ही सुंदर सी लेस है। ये देखिए, एक हमने एक नंबर डार्क यहाँ पे पाइपिंग ली हुई है। पाइपिंग बारीक पाइपिंग होती है तो इसलिए हमने एक नंबर डार्क यहाँ पे पाइपिंग लगानी है। इस तरीके का हमने सिल्क वाला फैब्रिक लिया है, इसमें से हम ओरे वाली रे वाली जो पट्टी होती है वो इस तरीके से कट करते हैं, ऐसे हमें कट करनी है और यहाँ पे पाइपिंग बनानी है। पाइपिंग बनाने के लिए हमने यहाँ पे डोरी का इस्तेमाल करना है, तो आपको बताऊंगा कैसे पाइपिंग बनाई जाती है। यहाँ पे मैंने ये कुछ पट्टी कटिंग की हुई है और ये हमारी लेस है जो कि हमने यहाँ पे चाक पे, घेरे पे और नेकलाइन पे लगानी है। तो नेकलाइन मैं आपको बना करके दिखाने वाला हूँ। तो स्लीव्स को कर देते हैं अलग। अब सबसे पहले तो हमने यहाँ पे ये फ्रंट लिया हुआ है, इसमें दोनों साइड यहाँ पे पिंटेक्स डाले हुए हैं, सेंटर में हमने यहाँ पे नेकलाइन बनानी है बहुत ही प्यारी सी। तो दोस्तों ये तो मटेरियल हो जाता है, इसको तो कर देते हैं हम साइड। और यहाँ पे हमने एक पीस इस तरीके का लेना है। ये देखिए, ये हमने पीस लिया है, कपड़ा जो है हमारे पास, इसके ऊपर हमने पेपर फ्यूज चिपकाई हुई है। ये हमारी पेपर फ्यूज होगी इस तरीके से, इसको अच्छे से आप चिपका लें यहाँ पे ऐसे, क्योंकि नेकलाइन जो बनानी है हमें सारी पाइपिंग हमने अंडरग्राउंड लगानी है। तो इसको हम यहाँ पे इस तरीके से अच्छे से पेस्ट कर लेते हैं और फिर इसको हम डबल कर लेते हैं। साइज की बात करें तो साइज हमारा फिलहाल जो है तो आता है यहाँ पे डबल करने के बाद साढ़े चार इंच ऐसे है और यहाँ पे सेवनटीन ऐसे है। अब हमें यहाँ पे ब्रॉड लेंथ का निशान लगाना है, तो ब्रॉड लेंथ रखेंगे हम यहाँ पे छः इंच और डीप लेंथ रखेंगे साढ़े छः इंच। और यहाँ पे हमें गैप देना है, गैप देंगे हम यहाँ पे आधा से पौना इंच का। इस तरीके की हमारी यहाँ पे नेकलाइन बनने वाली है। अब हम यहाँ पे सिंपल सा एक निशान लगाएंगे ऐसे, ये हमने सिंपल सा निशान लगाया है। और इसके बाद हम इस साइड में भी यहाँ पे बिल्कुल सीधा निशान लगाएंगे। और यहाँ से आपने देखना है कितनी लेंथ रखनी है डिजाइनिंग की, तो ये रखेंगे हम 14 इंच, 14 इंच।
अब एक साइड के हमारे यहाँ पे निशान लग जाते हैं, इसी के ऊपर हमें यहाँ पे ये पाइपिंग लगानी है। तो हमें क्या करना होगा, दूसरी साइड भी ये उठाना है। तो दूसरी साइड के लिए हम यहाँ पे इस तरीके से इसको फोल्ड कर लेते हैं एक बार, और फोल्ड करके यहाँ पे ऐसे हल्का सा हाथ मार देंगे तो दूसरी साइड भी हमारे यहाँ पे निशान आ जाएंगे। इन निशानों के ऊपर भी हम यहाँ पे डार्क इस तरीके से निशान चौक चला लेंगे। तो ये देखिए हमारे निशान जो है नेकलाइन के यहाँ पे कंप्लीट लग चुके हैं। अब सबसे पहले हमें यहाँ पे पाइपिंग का काम करना है, उसके बाद नीचे की डिजाइनिंग करनी है, फिर लेस का काम करना है। तो इसके लिए चलते हैं मशीन पर। स्टिचिंग में दोस्तों सबसे पहले हमें निकालनी है यहाँ पे पाइपिंग। तो पाइपिंग के लिए हमने और एक पट्टी ये ली है, इसमें हम यहाँ पे डोरी जो है इस तरीके से रखेंगे ऐसे, और यहाँ पे जहाँ डोरी होती है डोरी के साइड में ही हमें मशीन की सुई चलानी होती है, ये ध्यान रखें इस तरीके से। और सिंगल फुट की मदद से मैं यहाँ पे डोरी बनाऊंगा। ऐसे आपने डोरी को रखते जाना है और यहाँ पे सिलाई लगाते जाना है। तो यहाँ पे इस तरीके से हमने धागा रखना है और सिलाई लगानी है बिल्कुल नज़दीक ऐसे, तो हमारी यहाँ पे पाइपिंग निकलती चली जाएगी। तो ये देखिए कितनी प्यारी सी बारीक सी हमारी पाइपिंग निकलती है अगर हम इस तरीके से पाइपिंग को निकालते हैं। तो पूरी पट्टी में हम ऐसे ही पाइपिंग निकाल लेते हैं। अब हमें जब पाइपिंग निकालनी होती है तो हम इस तरीके से रखते हैं निशान के ऊपर यहाँ पे ऐसे, और फिर से इसी पाइपिंग वाली सिलाई के ऊपर हम यहाँ पे सिलाई लगाएंगे। यहाँ पे हम हल्का सा पक्का करते हुए चलेंगे और यहाँ पे इस तरीके से सिलाई लगाएंगे। जहाँ पे हमारी नोक आएगी हल्का सा हम इस तरीके से यहाँ पे साइड में करके फिर से बिल्कुल सीधी पाइपिंग निकालेंगे। ये हमारा नीचे का निशान आ जाता है, तो यहाँ से हम पाइपिंग को इस तरीके से घुमा लेते हैं।
तो ये देखिए दोस्तों, पाइपिंग हमने अटैच कर ली है। इसके बाद हम यहाँ पे इस तरीके से निशान लगा लेते हैं और जो एक्स्ट्रा कपड़ा होगा इसको काट देते हैं। यहाँ पे ऐसे निशान लगाना है। ये हमारा स्केल सवा इंच का है तो सवा सवा इंच का गैप रखते हुए हमने यहाँ पे इस तरीके से निशान लगा लेना है और ये जो मार्जिन होता है इसको हम कटिंग कर देंगे। कटिंग हमने कर लिया है बाहर का एक्स्ट्रा कपड़ा। अब हम यहाँ पे नेक लाइन को ऐसे रखते हैं सेंटर पॉइंट में फ्रंट के ऊपर, और अब हमारी यहाँ पे पाइपिंग के ऊपर फिर से एक सिलाई आएगी और यहाँ पे पूरी फिनिशिंग की फिर हमारी पाइपिंग तैयार हो जाएगी। तो जैसे जैसे हमने पाइपिंग लगाई है वैसे ही हम यहाँ पे इस तरीके से सेंटर पॉइंट बनाते हुए इस सिलाई को कंप्लीट करेंगे। तो ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे हमने बहुत ही प्यारी सी ये पाइपिंग ये निकाल ली है और आप देखोगे यहाँ पे कितनी सुंदर सी पाइपिंग बनी है। अंडरग्राउंड पाइपिंग निकालने का बहुत आसान सा ये तरीका है। इसके बाद जो हमारे पास ये कपड़ा होता है इसको हम फोल्ड कर लेते हैं एक एक पैर, एक पैर का मार्जिन रखना है और इस तरीके से आपने यहाँ पे सिलाई लगा लेनी है।
तो बाहर वाला जो कपड़ा है ये हमने फोल्ड कर लिया है और नीचे की साइड से भी नेकलाइन हमारी यहाँ पे रेडी हो जाती है। अब फिर से हमें एक बार देखना है, हमें नेकलाइन जो तैयार करनी है वो हमें साढ़े छः इंच करनी है, तो हम सात इंच तक यहाँ पे रखेंगे तैयार नेक को। तो हमने एक पीस इस तरीके का लेना है यहाँ पे ऐसे, और यहाँ पे एक साइड से इसको ऐसे फोल्ड कर लेना है। तो आप देख सकते हो, और जो एक्स्ट्रा होगा यहाँ पे इसको हम कट कर देते हैं। अब ये पीस लिया है हमने और साथ ही हमने अलग अलग कलर के यहाँ पे ये दोनों पीस इस तरीके से सेट करे हुए हैं। तो छोटी छोटी पट्टी है, आप भी दो दो इंच की पट्टी इस तरीके से यहाँ पे बना ले और इस तरीके से रखते हुए हम यहाँ पे सिलाई लगाएंगे। तो इससे हमारी एक डिजाइनिंग बनती चली जाएगी। ये देखिए, इसके बाद यहाँ पे पिंक, तो एक हमारी यहाँ पे पिंक आएगी और एक ही हमारी यहाँ पे फिरोजी पट्टी आएगी। तो ये देखिए दोस्तों, हमने यहाँ पे इस तरीके से ये सेंटर का पीस तैयार कर लिया है। नीचे की साइड हमारा प्लेन रहेगा और ऊपर इस तरीके की डिजाइनिंग आएगी। अब हमें यहाँ पे जितनी नेकलाइन तैयार रखनी है उतनी नेकलाइन तैयार रखते हुए यहाँ पे इसको अटैच करना है। तो इस तरीके से रखेंगे और यहाँ पे बराबर गैप रखते हुए इस तरीके से पहले इसको सेट करेंगे और फिर यहाँ पे सिलाई से अटैच करेंगे। तो ये देखिए दोस्तों, सेंटर की डिजाइनिंग हमारी हो गई है कंप्लीट। इसके बाद हमारे पास जो ये लेस है इसको हम यहाँ पे पाइपिंग के साथ साथ में इस तरीके से अटैच करेंगे।
तो ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे जो बाहर की साइड हमने ऑर्गेंजा लेस लगा दी है और पाइपिंग का काम भी किया है, यहाँ पे सेंटर की डिजाइनिंग भी की है। बहुत ही प्यारा सा खूबसूरत सा यहाँ पे हमने डिजाइन बना करके आपको दिखाया है। तो दोस्तों आप भी कमेंट करके ज़रूर बताएं किस तरीके की आपको ये डिजाइनिंग लगी है। और बहुत आसान तरीके से जैसे मैंने आपको समझाया है कि आपकी प्रॉपर समझ में ये चीज़ आ जाती है जो हमारा बनाने का तरीका है। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।